नमस्कार भाई और भेनों मैं बताने जा रही हूं कि जूते चक्पल से सबंदित बाते जो कि एक बहुत ही खास बाते हैं जो बताने जा रही हूं कि आप जूते चक्पल से क्या नुक्सान हो सकता है क्या फायदा हो सकता है कभी भी आप किसी भारी व्यक्ति से उपहार में जूते चपन नहीं लें ऐसा करने पर जो गिप्ट देता है व्यक्ति का दुर्भाग हमारे पीछे लग जाता है जो भी उपहार में दे रहा है तो उसका जो दुर्भाग होगा वो हमारे पीछे लग जाएगा इसलिए आमें कमेशा याद रखी मित्रों ये कभी भी आप किसी के जूते नामें उपहर में और मैं आपको बताने जा रही हूँ खास बात जूते चप्पल से समंधित कि जिन घरों में जिन मकानों में जूते चप्पल इदर उदर बिक्रे पड़े रहते हैं वहाँ शनी का बास हो जाता है सनी दोश लड़ते हैं बढ़ते हैं शनी पैरों का कारा कि ऐसलिए पैरों से समंधित चीजों को अब वैवस्थित ठंग से रखें इदर उदर मत फेकें डालें तो उन्हें हमेशा समाल के रखें मित्रों फटे पुराने जूते चपल पहने से बचना चाहिए हमेशा सुन्दर जूते चपल पहने ऐसा करने पर भागे का साथ मिनता है हमेशा जूते चपल जो हैं बढ़िया पहने फटे पुराने ना पहने रसोईगर में आजब जाएं तो जूते चपल पहन कर नहीं जाना चाहिए जूते चपल में लगी धूल मिट्टी से रसोईगर में रखी खाने की चीज़े खराब होती है मान पूर्णा नराज होती है और जो आपके घर में बरक्कत आने वाली होती है वो नहीं आ पाती है यसलिए हमेशा जूते चपल जो है वो बहर उतारी जो बहर की चपल जूते हो उन्हें बहरी रखिए और जो घर की अंदर जूते चपल पहने वो दूसरे होने चाहिए हमेशा याद रखिए इस बात को जोतिश के अनुसार जूते चपल का अगर आप खो जाती है तो उसे सुम बारा गया है ऐसा होने पर हमारा जो खराब समय था वो दूर हो जाता है इसलिए जूते चपल गुम होने पर हमें दुखी नहीं होना चाहिए धन्वान मित्र मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरून करें झाल कि नहीं हो हाँ झाल पर सब्सक्राइब जरून करें झाल पर करें झाल झाल